आज मैं फुल डिटेल कंपैरिजन करने वाला हूं 2024 की new Bajaj Pulsar 125 split seat OD2 model को 2024 की न्यू हीरो की Glamour Xtec 125 disc brake OD2 top model से। दोनों बाइक के अलग अलग फीचर्स आपको क्या क्या मिल जाते हैं, माइलेज, टॉप स्पीड, परफॉर्मेंस के मामले में सबसे ज़्यादा बेस्ट वैल्यू फॉर मनी कौन सी बाइक है। पल्सर आती है ऑन रोड आपकी एक लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ की, वहीं पर ग्लैमर आती है एक लाख नौ हज़ार तीन सौ की। दोनों में छः हज़ार छः सौ का अंतर है। चलिए जानते हैं कौन सी लें। तो भाई पल्सर बाइक से शुरुआत करते हैं। तो इसमें जो डिज़ाइन है वो 150 सीसी वाली मिलती है। ऊपर का जो वाइजर है ये काफ़ी बल्की और हैवी मिल जाता है। नीचे में बजाज का लोगो है। जो इंडिकेटर है ये आपको हेलोजन में मिल जाते हैं, फुली फ्लेक्सिबल। नेगेटिव ये है कि भाई इसमें कोई भी एलईडी हेडलाइट आपको नहीं मिलती है, सिर्फ हेलोजन हेडलाइट से ही आपको सवर करना पड़ेगा। कोई भी एलईडी डीआरएल आपको नहीं मिलते हैं। ऊपर में दो छोटे छोटे हेलोजन पायलट लैंप आपको मिलते हैं। लेकिन लुक्स के हिसाब से देखा जाए तो इसकी जो रोड प्रेजेंस है वो ग्लैमर से ज़्यादा बेटर लगती है, लेकिन इसमें कोई भी एलईडी हेडलैम्प वगैरह आपको नहीं मिलेगा दोस्तों। लेकिन भाई लाइट के मामले में ना ग्लैमर आगे निकल जाती है। इसका जो वाइजर है ये आपको थोड़ा सा स्टाइलिश मिलता है। हीरो का थ्री डी में लोगो है। इंडिकेटर भी आपको थोड़े से न्यू डिजाइन के हेलोजन में मिल जाते हैं। सबसे प्लस पॉइंट इसमें एलईडी आपको डीआरएल मिल जाते हैं और ऊपर और नीचे में स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प का सेटअप आपको मिल जाता है। तो जो लोग एलईडी की ज़्यादा डिमांड करते हैं तो उसके लिए ये बाइक परफेक्ट सौदा है फीचर्स के हिसाब से। पल्सर बाइक के फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं और जो कि बहुत ज़्यादा मोटे तो नहीं है, बेसिक से ही है। और आगे में थोड़ा सा कार्बन फाइबर टच के स्टिकर हैं, ग्लॉसी ब्लैक कलर में मडगार्ड है। 240 mm डायमीटर की डिस्क मिलती है। एबीएस आपको इसमें नहीं मिलेगा। दोनों साइड में रिफ्लेक्टर हैं। 80 117 प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। आगे वाले टायर की जो चौड़ाई है वो 80 mm की आपको मिल जाती है और 17 इंच का एलॉय व्हील दिया गया है यहाँ पर। जबकि ग्लैमर एक्सटेक के फ्रंट में भी आपको सेम डायमीटर के टेलीस्कोपिक फॉर्क मिल जाते हैं। और इसका जो मडगार्ड है ये पल्सर से काफी चौड़ा दिया गया है। इसमें ड्रम और डिस्क दोनों चीजें मिलती हैं। ये 130 mm की ड्रम है, 240 mm की डिस्क भी आपको मिल जाती है। यहाँ पर 80 118 प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर है, इसमें 18 इंच का एलो दिया है। पल्सर के फ्यूल टैंक के ढक्कन के ऊपर में यहाँ पर एक E20 का स्टिकर है, जैसा कि ये E20 fuel को भी सपोर्ट करेगी। और जो कलर है वो आपको थोड़ा सा शाइनिंग वाला मिलता है, ग्लाइडर पैटर्न के साथ। टैंक पैड भी आपको मिल जाता है। व्हाइट कलर के ग्राफिक्स आपको मिलते हैं पल्सर का थ्री में एम्बलेम है, डार्क क्रोम के साथ। यहाँ पर जो काउल है वो प्लास्टिक बॉडी का है और इसमें आपको 15 लीटर का मेटल बॉडी का पेट्रोल टैंक मिलता है। ग्लैमर एक्सटेक के पेट्रोल टैंक के काउल के ऊपर में देखोगे तो भाई यहाँ पर ग्लैमर का जो है वो थ्री में लोगो है, क्रोम के साथ एक्सटेक की बैजिंग आपको मिल जाती है। काउल आपको थोड़े से स्पोर्टी लुक में मिलते हैं और व्हाइट कलर के ग्राफिक्स दिए गए हैं। 12 लीटर का पेट्रोल टैंक है मेटल बॉडी का। E20 का अपडेट भी आपको मिल जाएगा। E20 fuel को ये बाइक पूरी तरह से सपोर्ट करती है और बाइक के पेट्रोल टैंक की जो डिजाइन है वो स्टाइलिश है। एक प्लस पॉइंट ये है कि भाई पल्सर में ना आपको clip on bar sporty handle bar मिल जाती है जो कि काफ़ी अपराइट है, लेकिन इसमें आपको सेमी डिजिटल मीटर कंसोल आपको मिलता है। यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर एनालॉग में, यहाँ पर आरपीएम लिमिट स्पीडोमीटर आपको मिल जाता है, नीचे में फ्यूल गॉज मिल जाता है और low battery, side stand, real mileage indicator इस बाइक में भी आपको मिल जाता है और ऑरेंज कलर की लाइट डिस्प्ले में आपको जलती हुई दिखाई देती है। डीटी भी आपको मिल जाता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी। बाकी इसमें सर्विस रिमाइंडर आपको मिल जाता है। माइलेज ये बाइक आपको देती है लोकल में 45 का और हाईवे पर 50 टू 55 की एमपीएल तक का माइलेज आपको निकाल कर दे देती है। 107 की आपको टॉप स्पीड भी आसानी से निकाल कर दे देती है। बाकी स्विचेस की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर पासिंग, अपर डिपर, इंडिकेटर और हॉर्न, जो क्लच है वो भी आपको मीडियम ही मिलती है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है, बहुत ज़्यादा हल्की भी नहीं है। प्लेटिना वाले आपको मिरर मिल जाते हैं। यहाँ पर इंजन के नीचे में सेल्फ स्टार्ट का बटन दिया गया है। लेकिन ग्लैमर में आपको सिंगल पाइप हैंडल बार मिल जाती है जो कि थोड़ी सी अपराइट दी गई है। और इसमें प्लस पॉइंट ये है कि भाई यूएसबी चार्जर भी आपको मिल जाता है और फुल डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है एलसीडी वाला, जिसके नीचे में आपको घड़ी मिल जाती है, गियर पोजीशन इंडिकेटर मिल जाता है, आरपीएम मीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, ओडोमीटर, ट्रिमीटर, फ्यूल गॉज मिल जाता है। यहाँ पर आपको रियल माइलेज इंडिकेटर मिल जाता है, घड़ी भी देख सकते हैं, कैलेंडर मतलब कि डेट वगैरह भी आप इसमें देख सकते हैं। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है जो पल्सर में आपको नहीं मिलती है, इको इंडिकेटर मिल जाता है और इसमें turn by turn GPS navigation assist आपको मिल जाता है। तो दो तीन फीचर्स इसमें आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं जो आपको पल्सर 125 में ढूंढे भी नहीं मिलते हैं। 107 की टॉप स्पीड ये भी उठाती है और ये आपको देती है 55 से 60 का माइलेज। यूएसबी चार्जर भी यहाँ पर दिया गया है, जो क्लच है वो भी इसकी काफ़ी लाइट है। यहाँ पर पासिंग, अपर डिपर, इंडिकेटर और हॉर्न, साइड में आपको आई थ्री एस टेक्नोलॉजी, नीचे में सेल्फ स्टार्ट है। देखो रोड प्रेजेंस के मामले में ना इसके जो साइड बॉडी पैनल हैं या फिर इसके जो काउल हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करते हैं। नीचे में डुअल टोन कलर के स्टिकर मिल जाते हैं। ये जो काउल है ना वो इस पल्सर को चार चांद लगा देता है लुक्स के मामले में। इसमें आपको स्प्लिट सीट आपको मिल जाती है। सीट के अंदर की जो फॉर्म है वो आपको मिडिल सॉफ्ट आपको मिल जाती है। लेकिन वहीं पर पल्सर 125 का ये बेस मॉडल लेते हैं जो कि अट्ठानवे हज़ार का ऑन रोड आता है, तो इसमें सिंगल सीट भी आपको मिल जाती है। इसमें आपको 785 mm की सीट हेड मिल जाती है। और पीछे में चलते हैं तो स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं। बेस मॉडल में सिंगल हैंडल आपको मिलता है और स्प्लिट वाली एलईडी वाली टेल लाइट आपको मिलती है और हेलोजन वाले फुली फ्लेक्सिबल इंडिकेटर और नीचे में रिफ्लेक्टर और यहाँ पर जो मडगार्ड है ये भी काफ़ी लंबा चौड़ा यहाँ पर दिया गया है। ग्लैमर के सीट काउल के ऊपर में हीरो का स्टिकर दिया गया है। यहाँ पर आई थ्री एस की बैजिंग आपको मिलती है। Programmed F I fuel injection system मिल जाता है। इसके जो काउल हैं वो एकदम सिंपल से दिए गए हैं और यहाँ पर जो सीट है वो आपको पल्सर 125 से ज़्यादा मुलायम आपको मिल जाती है। इसमें सात सौ तिरानवे एम एम की सीट हेड मिलती है जो कि सात एम एम ज़्यादा है पल्सर 125 से। स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल, हीरो की ब्रांडिंग, हेलोजन वाली टेल लाइट आपको मिलती है जो कि एच शेप में दी गई है, हेलोजन इंडिकेटर है। तो पल्सर 125 में ना पीछे में डिस्क आपको नहीं मिलती है, यहाँ पर सिर्फ आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक आपको मिल जाती है। पीछे में एक टायर हगर भी दिया गया है जैसा कि शॉर्ट मडगार्ड आपको मिलता है। और यहाँ पर सौ नब्बे सत्रह प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर मिलता है। पीछे वाले टायर की जो चौड़ाई है वो आपको ग्लैमर की तरह हंड्रेड एम एम की मिल जाती है और यहाँ पर सत्रह इंच का ब्लैक कलर का एलॉय व्हील दिया गया है। प्लस पॉइंट ये है कि भाई इसके पीछे में ना twin gas shocks nitrox adjustable suspension आपको मिल जाते हैं, जो कि काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी देते हैं और मफलर गार्ड आपको पूरा का पूरा ब्लैक कलर का मिलता है। glamour xtec के पीछे में एक बड़ा सा टायर अगर आपको मिल जाता है, लेकिन दिखने में उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। पीछे में 130 mm की ड्रम ब्रेक आपको मिल जाती है, सौ नब्बे अठारह प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर मिलता है। यहाँ भी 100 mm का चौड़ा टायर है। Five step adjustable hydraulic shock absorber आपको मिल जाते हैं। ये जो एग्जॉस्ट आप देख रहे हैं ये पल्सर 125 से काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। अब मेन मुद्दे पे आते हैं तो भाई पल्सर 125 में ना आपको सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट दोनों ही सुविधा आपको मिल जाती हैं। ब्रेक पैड भी आपको क्रोम का मिलता है, फुट पैक्स आपको नॉन फोल्डेबल एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है, जो कि 15 एम एम कम है ग्लैमर से। इंजन गार्ड आपको प्लास्टिक का मिलता है, स्प्लिट वाला क्रैश गार्ड आपको मिल जाता है, एयर कूल्ड वाला इंजन है और सिंगल हॉर्न आपको मिलता है। इसमें आपको 124.4 सीसी का air cooled four stroke two valve B S X F I engine दिया है, जो 11.8 पीएस की मैक्स पावर देता है और 10.8 एनएम का टॉर्क पैदा करता है। प्लस पॉइंट इस बाइक का ये है कि भाई glamour bike के मुकाबले इस इंजन में ना आपको वन बी एच पी की जो पावर है वो ज़्यादा मिलती है, लेकिन जो टॉर्क है वो आपको glamour xtec की तरह सेम का सेम मिल जाता है। देखो जो glamour xtec आप ये जो देख रहे हैं ना भाई, इसमें किक और सेल्फ दोनों ही चीजें मिल जाएंगी। 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलती है, पल्सर से ज़्यादा है। फुटपैक्स आपको एकदम सेंटर में मिलते हैं। ये इसका ब्रेक पैड कैटालिटिक कन्वर्टर भी के ऊपर भी आपको मेटल की प्लेट मिलती है, यहाँ भी मेटल की प्लेट है, यहाँ भी मेटल की प्लेट है। तो इसमें जो इंजन है वो एयर कूल्ड वाला दिया गया, जो कि 124.7 सीसी का air cooled four stroke B S six F I two valve B S six F I engine दिया है, जो 10.7 बी एच पी की पावर देता है, 10.6 एन एम का टॉर्क पैदा करता है। भले इसमें एक बी एच पी की पावर कम है, लेकिन इसका जो पावर टू वेट रेशियो वो इसका इनिशियल पिकअप काफी अच्छा निकलता है। 1320 mm का पल्सर का व्हील बेस दिया गया है, इसकी जो हाइट है वो भी आपको ग्लैमर से ज़्यादा मिल जाती है। तो देखने में ये जो बाइक है ना वो काफ़ी ज़्यादा चौड़ी और बल्कि और काफ़ी ज़्यादा भौकाली प्रतीत होती है। हालांकि ये बहुत ही कम प्राइस पॉइंट पर आती है। यहाँ पर जो साड़ी गार्ड आप देख रहे हैं, यहाँ पर पैर वगैरह को रखने के लिए भी ऑप्शन दिया गया है और ओपन चेन सेट कवर आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पर मेटल बॉडी वाला आपको चेन सेट कवर मिलता है जो कि फुली कवर्ड है और यहाँ पर टायर के प्रेशर को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो फोल्डेबल फुटपैक्स हैं वो भी आपको मेटल प्लस रबर के मिलते हैं। इसमें जो गियर है वो आपको पांच मिल जाते हैं। पहला गियर नीचे है, चार गियर एडी की तरफ से डाले जाते हैं। तो और इसमें बाकी कोई भी एडवांस टेक्नोलॉजी फीचर्स आपको नहीं मिलता है। फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी बाइक है तो इसमें कम से कम एक से डेढ़ लीटर पेट्रोल आपको रखना पड़ेगा। जबकि ग्लैमर का जो व्हील बेस है वो बारह सौ सड़सठ एम एम का, इसकी जो हाइट है वो पल्सर से थोड़ी सी कम मिलती है। एक सौ तेईस केजी इसका वजन है जो कि सत्रह केजी हल्की है पल्सर से। और यहाँ पर आपको साड़ी गार्ड मिल जाता है पल्सर जैसा ही, और जो फुट पैक्स हैं वो भी आपको फोल्डेबल मिलते हैं। प्लास्टिक बॉडी का इसमें आपको चैन सेट कवर मिलता है। इस बाइक में भी आपको पांच गियर मिल जाते हैं, साथ में आपको बैंक एंगल सेंसर मिल जाता है, एफ आई टेक्नोलॉजी आपको मिल जाती है और इसमें आपको एक्सेंस टेक्नोलॉजी मिल जाती है, side stand engine guard off sensor मिल जाता है। तो फुली फीचर्स लोडेड बाइक है। इसमें भी आपको डेढ़ से दो लीटर पेट्रोल आपको रिजर्व करके रखना पड़ेगा क्योंकि ये एफ आई वाली बाइक है भाई। अब बात करते हैं कि दोनों में से कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए। अगर आपका बजट एक लाख रुपए से लेकर एक लाख पंद्रह हज़ार के बीच में है और आपको एक ऐसी ज़बरदस्त मतलब कि हैवी वेट वाली बाइक चाहिए जिसमें आपको थोड़ी सी पावर ज़्यादा फील हो, आपको फीचर्स से कोई भी मतलब नहीं है और आपको रोड प्रेजेंस भी थोड़ी सी अच्छी चाहिए, तो मेरे हिसाब से आप पल्सर 125 का बेस मॉडल या फिर आप टॉप मॉडल को कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एलईडी वाला लाइट चाहिए, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी चाहिए, यूएसबी चार्जर की ज़रूरत है, बाइक आपको थोड़ी सी हल्की चाहिए, पावर पिकअप और परफॉर्मेंस आपको थोड़ी सी सिटी में ज़्यादा चाहिए, हैंडलिंग वगैरह अच्छी चाहिए, तो फिर मेरे हिसाब से जो है वो आप ग्लैमर की एक्सटेक का ड्रम या डिस्क ब्रेक को भी आप कंसीडर कर सकते हैं।